Hey guys, good morning to all of you. This is Pankil Kapoor. JK bank ने रात ही में लेट नाइट बैंकिंग एसोसिएट और प्रोबेशनरी ऑफिसर इन दोनों की डिटेल नोटिफिकेशन जो है उन्हें आउट कर दिया है और इन दोनों के फॉर्म फिलिंग के लिए जो लिंक एक्टिव होने थे वो आज ही से होने थे। दो तारीख से लेके twenty fourth of this month तक इनके फॉर्म्स जो हैं वो फिल होने हैं। तो आइए एक बड़ी डिटेल नोटिफिकेशन समझते हैं और देखते हैं कि इस नोटिफिकेशन में और 2018 में जो जेके बैंक ने नोटिफिकेशन निकाली थी दोनों में डिफरेंसेस क्या हैं। जैसे आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये नोटिफिकेशन जो है ये बैंकिंग एसोसिएट्स की है और नीचे क्लियर कट लिखा है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है application and payment of fee की। आ, ये सेकंड ऑफ दिस मंथ से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिस मंथ तक चलेंगे। और नेक्स्ट जो फर्स्ट पॉइंट है, Jammu and Kashmir bank limited invites application from domicile of J and K UT. जो जे एंड के यूटी के डोमिसाइल है उनसे ये एप्लीकेशन इनवाइट की गई है अपॉइंटमेंट के लिए। और नेक्स्ट अगर थर्ड पॉइंट देखेंगे आप, candidate selected will be posted anywhere in India. तो भाई यहाँ पर ये उन्होंने साफ साफ बता दिया है कि जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड होंगे उन्हें कहीं पर भी पोस्ट किया जा सकता है इंडिया में, जहाँ जहाँ जे एंड के बैंक की ब्रांचेज हैं। अभी मैं आपको एक मेन पॉइंट बताने जा रहा हूँ कि जो कोई भी शॉर्टकमिंग्स थी प्रीवियस नोटिफिकेशन में, उन सबको मद्देनजर रखते हुए जेके बैंक ने इस बार उन शॉर्टकमिंग्स को दूर किया है और हर उस पॉइंट पे क्लैरिटी लाई है जिस पे 2018 की नोटिफिकेशन में क्लैरिटी नहीं थी। आगे चलते हैं गाइस, अगर आप फोर्थ पॉइंट देखोगे तो यहाँ क्लियर कट साफ साफ बताया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस थे कि क्या सर अगर हमने 2018 में फॉर्म फिल किया हुआ है और अभी तो स्क्रैप हो गया नोटिफिकेशन, क्या हमें वापस से फॉर्म फिल करने की ज़रूरत है आ, या नहीं। तो ये देखो फोर्थ पॉइंट में इन्होंने बोला हुआ है कि वो कैंडिडेट्स जो कि जे एंड के यूटी के डोमिसाइल हैं और जिन्होंने पहले से ही 2018 की नोटिफिकेशन के लिए अप्लाई किया है वो एलिजिबल है इस नए रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए बिना किसी चेंज के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के। इट मीन्स अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट जो है उस समय पे आ, उसकी एलिजिबिलिटी जो थी एज की वो थी, मीन्स कि वो एलिजिबल था और आज के टाइम पे वो ओवर एज हो जाता है, बट उससे कोई मैटर नहीं करता, अगर वो तब एलिजिबल था वो आज भी एलिजिबल होगा, प्रोवाइडेड उसने वो वाला फॉर्म उस समय पे भरा होगा। और जो स्टूडेंट्स जिन्होंने सिर्फ बैंकिंग एसोसिएट का उस समय फॉर्म भरा था या सिर्फ पीओ का फॉर्म भरा था, अगर अब वो दूसरा फॉर्म भरना चाहते हैं तो वो बिल्कुल भर सकते हैं। जो पहले ऑलरेडी फॉर्म फिल किया है उसे वापस फिल करने की ज़रूरत नहीं है। बट अब जब वो फॉर्म फिल करने जाएंगे उनकी एज, आज की एज जो है वो मैटर करेगी। अगर हम आगे देखें, फिफ्थ पॉइंट में बोला है कि कैटेगरी चेंज जो है वो भी एलो किया गया है कैंडिडेट्स के लिए। मतलब कैंडिडेट्स जो है अगर गलती से उन्होंने अपनी कैटेगरी पहले जनरल रखी थी, हालांकि वो एस सी एस टी थे, तो अभी वो अपनी कैटेगरी जो है वो चेंज कर सकते हैं।
और सिक्स पॉइंट में बताया गया है दिस रिक्रूटमेंट कवर्स एलिजिबल जो डोमिसाइल सेट कैंडिडेट्स हैं जे एंड के यूटी के, सिर्फ उन्हीं के लिए है। लद्दाख यूटी के जो भी कैंडिडेट्स होंगे और जो कि लद्दाख से हैं उन्हें, और अगर उन्होंने अप्लाई किया हुआ है प्रीवियस नोटिफिकेशन पे, उन्हें नोटिफाई किया जाएगा सेपरेटली, अलग से। गाइस ये एट्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो रिजर्वेशन रूल्स हैं जो जे एंड के यूटी में एप्लीकेबल हैं वो इस रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए भी एप्लीकेबल होंगे। और अगर आप रिजर्वेशन रूल्स देखना चाहते हैं तो Jammu and Kashmir reservation act 2004 पे जाकर आप वो ज़रूर देख सकते हैं। आइए गाइस इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं। ये देखो क्लियर इन्होंने ये चीज़ बताई है जो लास्ट नोटिफिकेशन में नहीं थी, वहाँ इन्होंने बोल दिया था 1200 vacancies for banking associate, although उन्होंने ये बताया ही नहीं कि किस कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट हैं। और अभी इन्होंने परसेंटेज के टर्म्स में वो चीज़ क्लियर कर दी है। देखो वैकेंसीज अगर देखी जाए तो 1500 वैकेंसीज हैं, जहां शेड्यूल कास्ट एससी के लिए रिजर्वेशन रखी गई है 8%, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 10%। फिर अगर आप आगे देखेंगे तो weaker and under privilege classes social caste के लिए 4%, एएलसी और आईबी इंटेलिजेंस इंटरनेशनल बॉर्डर के पास जो रहते हैं, और और दूसरा जो एक्चुअल कंट्रोल जो लाइन है या लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, वहाँ पर जो उनके रेजिडेंट्स हैं उनके लिए 4%। Then RBA जो है residents of backward area 10%। RBA की कैटेगरी इस नोटिफिकेशन में एप्लीकेबल है, बट आरबीए की कैटेगरी आईबीपीएस की किसी भी नोटिफिकेशन में एप्लीकेबल नहीं होती, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और नेक्स्ट is Pahari speaking people 4%, ये हाल ही में कैटेगरी इंट्रोड्यूस की गई है। और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस जो आपको पता है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इंट्रोड्यूस की है लास्ट ईयर, 10% उसके लिए रिजर्वेशन है। फिजिकली चैलेंज पर्सन जैसे कोई ब्लाइंड है, हैंडीकैप है, उसके लिए 4%। और ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है, क्या मीनिंग है इसका मैं आगे बताऊंगा। और गाइज अगर मैं इन सबको क्लब कर दूं तो देखिए 10 10 10 30 and 12 plus 8 50। अगर मैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन को साइड पे रखूं और बाकी परसेंटेजेस को ऐड करूं तो 50% वैकेंसीज जो हैं वो जाएंगी आपकी कैटेगरी में, और बाकी 50% वैकेंसीज those will be ये होंगी किस में, वो होंगी हमारी जनरल कैटेगरी में। uh, और जनरल कैटेगरी में अगर मैं 1500 से 50% निकालूं तो लगभग 750 वैकेंसीज जनरल कैटेगरी में होंगी। ये मैं भी मानता हूँ कि परसेंटेज जो दी गई है रिजर्वेशन को काफ़ी ज़्यादा है, 50% कैटेगरी जो वैकेंसीज है वो कैटेगरी में गई है, बट फिर भी फिफ्टी परसेंट वैकेंसीज जो हैं अगर 1500 का 750 है, बहुत बड़ा नंबर है ओपन मेरिट या जनरल कैटेगरी के लिए भी। गाइज इसके लिए आप रेडी हो जाओ। टेंटेटिव शेड्यूल की बात करें तो मैं हमेशा से बोलते आ रहा हूँ, जिन स्टूडेंट्स के भी मैसेजेस कॉल्स आ रहे हैं कि भाई अक्टूबर नवंबर अगर आप बात कर रहे हो, मुझे नहीं लगता नवंबर दिसंबर से पहले ये एग्जाम होगा। और देखिए यहाँ इन्होंने ना तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन की कोई डेट दी है, आ, बताया ही नहीं है कब एग्जाम होना है, शैल बी नोटिफाइड सेपरेटली बताया, it means अभी टाइम लगेगा काफ़ी इसे। आप 2 तारीख से 24 तारीख तक ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं, पेमेंट फ़ी वो दे सकते हैं। और अगर आप जिन्होंने 2018 की नोटिफिकेशन फॉर्म फिल करा हुआ है तो उनको पाँच तारीख से एक लिंक एक्टिव होगा जहाँ से वो एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं अपने फॉर्म को। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें गाइस अगर तो पहले परसेंटेज क्राइटेरिया भी था, मैं 2018 की बात कर रहा हूँ, उसे हटा दिया गया है। पहले तो डोमिसाइल होना चाहिए जे एंड के यूटी का, और जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे अभी उनको डोमिसाइल सर्टिफिकेट उनके पास ऑब्वियसली सबके पास तो नहीं आया, बट जब उनका टाइम ऑफ ज्वाइनिंग होगा तब उन्हें ये सबमिट करना है। अभी उन्हें एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा कि वो डोमिसाइल हैं जम्मू एंड कश्मीर के, वो फॉर्म फिल करना है बस। और वो फॉर्म आपके जब एग्जाम का नोटिफिकेशन फॉर्म आप जब इसका जो भी एक फॉर्म फिलिंग करने जाओगे कहीं पर भी, तो वहाँ पर आपको ज़रूर एक नोटिस होगा, वहाँ पे आपने बताना है कि yes we are domicile of J and K. Self declaration form होगा, आपके साइन वगैरह या हो सकता है आपके जो फिंगरप्रिंट है या ऐसा कुछ लिया जाए। एज पे बात करते हैं तो देखो मिनिमम एज जो है वो ट्वेंटी ईयर्स है और मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स है। बीस से तीस साल के जो स्टूडेंट्स हैं वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। एक स्टूडेंट की जो बर्थ है वो नाइनटीन नाइन्टी दो तारीख सेकेंड ऑफ अप्रैल 1990 से पहले नहीं होना चाहिए एंड फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2000 के बाद नहीं होना चाहिए। ये दोनों डेट्स भी इंक्लूसिव हैं और इनके बीच की डेट्स में कभी भी आपका बर्थ हुआ होना चाहिए। गाइस अगर मैं आपको बताऊं बैंकिंग एसोसिएट का जो 2018 का फॉर्म था वहां पर 35 मैक्सिमम एज रखी गई थी, तो अब 30 कर दी गई है। उस समय जिसने भी अप्लाई किया था वो चाहे 32 का है 33 का है, वो आज एलिजिबल है उस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंगली। ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए आपको। और नीचे एज रिलैक्सेशन दी गई है डिफरेंट कैटेगरीज के लिए, वो आप देख सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी की। और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि परसेंटेज क्राइटेरिया को यहाँ पर हटा दिया गया है। और जो भी स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं, पूछ रहे हैं कि अगर हम लास्ट ईयर में हैं क्या हम इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, देखिए गाइज अगर तो आपका रिजल्ट जो है वो 24 तारीख से पहले आ जाता है इस मंथ की, जो कि लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की, तो ही आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, अदरवाइज आप ये फॉर्म फिल नहीं कर सकते। और अगर अपनी सिर्फ नॉलेज के लिए, अपने आप को समझने समझाने के लिए कि फॉर्म ये एग्जाम होता कैसे है, वो आप फिर फॉर्म फिल करना चाहते हो तो आप वो कर दीजिए, इसमें कोई इशू नहीं है। बट आपकी यहाँ पर आपको रिक्रूट नहीं किया जा सकता बिकॉज आप एलिजिबल नहीं हुए एज ये नोटिफिकेशन जो है उसके अकॉर्डिंगली। और गाइज अगर मैं आगे देखूं तो यहाँ पे इन्होंने परसेंटेज बताई है कि आप ज़रूर बताइएगा अपनी परसेंटेज कैलकुलेट कैसे करनी है, वो भी बताया है। और अगर 59.99% है, जैसे आमतौर पर अगर हमारा कोई रिलेटिव हमसे पूछे तो हम बोल देते हैं यार 60% है, इवन 58 आई हो तब भी 60 बोल देंगे, 98 आई हो तो बच्चे 100 बोल देते हैं। बट यहाँ इन्होंने बोला है जितनी भी परसेंटेज होगी उसे वही उसे वही ट्रीट किया जाएगा। एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर की बात करते हैं गाइस, बहुत बड़ी बात है कि जो आप पूछ रहे थे बिल्कुल प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन जो रहता है बैंकिंग एग्जामिनेशन में, बैंकिंग एसोसिएट का भी सिंगल टायर एग्जाम है, जहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज के थर्टी क्वेश्चंस थर्टी मार्क्स के लिए, न्यूमेरिकल एबिलिटी थर्टी फाइव for thirty five marks, reasoning ability thirty five for thirty five marks, and all these जो सेक्शंस हैं they will be provided with twenty minutes and you can not switch in between the section. It means if in case English language जो है वो फॉर्म वो सेक्शन खुलती है तो you have to give twenty minutes to that section only. You can not switch, you can not jump to numerical ability और रीजनिंग एबिलिटी बिफोर ट्वेंटी मिनट्स। तो उसके बाद आप दूसरी सेक्शन को हिट कर सकते हैं। तो ये आ गया आपका सिक्सटी मिनट्स में हंड्रेड क्वेश्चंस करने हैं फॉर हंड्रेड मार्क्स। कैंडिडेट्स को हर एक सेक्शन में जो है uh, वो पास करना होगा, जो भी उसका मिनिमम कट ऑफ होगा उसे क्लियर करना होगा और रिक्वायर्ड नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा ऑर्डर ऑफ मेरिट के हिसाब से। अब आगे चलते हैं। रॉन्ग आंसर के लिए भी पेनल्टी है गाइस, अगर कोई गलत आंसर करते हो तो पॉइंट टू फाइव मार्क जो है वो आपका कटेगा। कट ऑफ स्कोर जो है वो मिनिमम स्कोर होगा, जो भी मिनिमम स्कोर होगा बताया जाएगा आपको। हर एक सेक्शन को भी करना है और टोटल मिनिमम स्कोर को भी आपको क्रॉस करना है। Marks obtained in the online examination only will be considered for final merit list. It means अगर मैं बैंकिंग एसोसिएट की बात करूं तो सिर्फ आपका जो मार्क्स होंगे प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन या सिंगल टायर एग्जामिनेशन में वही मैटर करते हैं। जिसने आउट ऑफ हंड्रेड अच्छा मार्क्स ले लिया तो भाई उसका यहाँ पर रिक्रूटमेंट कोई भी नहीं रोक सकता। तो एग्जामिनेशन सेंटर्स की अगर हम बात करें तो guys within J and K UT, Pulwama, Baramulla, Jammu, Samba, ये काफ़ी डिस्ट्रिक्ट्स बताई हैं। Outside J and K UT भी स्टेट्स या सिटीज़ बताई गई हैं और इनके अलावा कोई और सिटीज़ की अगर ज़रूरत होगी तो ये वहाँ पर भी कर सकते हैं। एक बार आपने एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ कर लिया, आप उसे चेंज नहीं करवा सकते। और कैंडिडेट्स जो हैं ये अपने खर्चे पे जाएंगे और अगर उनको कोई इंजरी और लॉस होता है तो वो जेके बैंक रिस्पॉन्सिबल नहीं है उसके लिए। बिकॉज ऐसा होता है कि अगर आप एसएसबी लगाने जा रहे हैं, ये जो डिफेंस में होती है, वहाँ पर आपको ट्रेन के ज़रिए अगर आप जा रहे हो उसका खर्चा दिया जाता है, रहने का खर्चा दिया जाता है, बट यहाँ पर नहीं है, ये चीज़ उन्होंने क्लियर कर दी है। तो गाइज़ ये थी आपकी डिटेल नोटिफिकेशन। अब इसके बाद कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर हैं हम उन्हें देख लेते हैं। देखो पेमेंट ऑफ फी की अगर मैं बात करूं तो कैंडिडेट्स को पे करना है सिक्स हंड्रेड अगर वो कैटेगरी पे है, और अगर वो ओपन मेरिट में है तो एट हंड्रेड पे करना है। और जिन्होंने पहले फॉर्म फिल करा हुआ है no need to pay. Clear ये चीज़। नेक्स्ट पे आते हैं।
गाइस यहाँ बताया गया है अगर ऐसा होता है कि दो से ज़्यादा कैंडिडेट्स या दो कैंडिडेट्स का एक ही स्कोर आता है तो फिर उस केस में क्या होगा, डेट ऑफ बर्थ को मद्देनज़र रखा जाएगा। जो एज्ड होगा, जो भी एज्ड होगा उसे एक प्रेफरेंस दी जाएगी, बिकॉज बैंक भी समझता है यार एज अगर ज़्यादा है किसी की, एलिजिबिलिटी आगे ख़त्म हो जाएगी, तो इसलिए। गाइस यहाँ ये भी बताया गया है कि एक रिजर्व लिस्ट भी रखी जाएगी। Ten percent of the vacancies means अगर फिफ्टीन हंड्रेड वैकेंसीज हैं तो डेढ़ सौ वैकेंसीज, वन फिफ्टी वैकेंसीज की एक रिजर्व लिस्ट रखी जाएगी, so that if in case कोई स्टूडेंट का ये एग्जाम क्वालिफाई होता है, वो फॉर्म फिल करने के बाद एग्जाम क्वालिफाई करता है, नहीं अगर वो इस, अ, अपने आप को ज्वाइनिंग कर, करवाता है या ज्वाइन नहीं करता है, चाहे उसका एग्जाम क्लियर हो भी गया है, तो उस केस में काफ़ी वैकेंसीज जो है वो, अ, खाली रह जाती है। तो उस केस में इन्होंने रिजर्व लिस्ट रखी हुई है। इट मीन्स उनको जो 150 स्टूडेंट्स और को मौका मिलेगा apart from these one one thousand fifty five hundred vacancies, पंद्रह सौ वैकेंसीज के बाद भी डेढ़ सौ और स्टूडेंट्स को मौका मिलेगा इफ इन केस यहाँ पर कोई छोड़ता है। तो मैं बता रहा हूँ आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनको क्वालिफाई करने के बाद भी एग्जाम ज्वाइनिंग नहीं करते हैं। गाइज अगर एम्यूलमेंट्स की बात की जाए तो बेसिक सैलरी वगैरह सब बताया है। ऑल्दो मैंने एक detail notification for the salary और बैंकिंग एसोसिएट ये भी बताई है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। ज्वाइनिंग की अगर बात की जाए तो एक बॉन्ड रखा गया था पहले 2018 में, पीओ के लिए वो 5 लाख था, 5 लैक्स, एंड बैंकिंग एसोसिएट के लिए वो 2 लैक्स था, उसे भी रिड्यूस कर दिया गया है। Selected candidates at the time of joining will have to execute a bond for a value of 1 lakh. Banking associate के लिए 1 लाख रुपया और 6 महीने उनको काम करना है। अगर इसके भीतर वो छोड़ते हैं बैंक को तो उन्हें 1 लाख रुपी देना पड़ेगा, और इसके बाद अगर छोड़ते हैं तो they don't need to give anything. और बॉन्ड जो है इसके बारे में बात की है, बैंकिंग एसोसिएट जो होगा वो प्रोबेशन होगा 6 महीने के लिए, प्रोबेशन पीरियड पे। तो गाइज ये थी आज की डिटेल नोटिफिकेशन। जो 4% फिजिकली हैंडीकैप्ड में दी थी उसको भी आगे, अ, तोड़ के बताया है। ब्लाइंडनेस के लिए या लो विजन के लिए 1%, अगर कोई डेफ है या हार्ड ऑफ हियरिंग है 1%, अ, लेप्रेसी किसी को हुआ है, एसिड अटैक है 1%, अ, देन ऑटिज्म, मेंटल इलनेस या मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ किसी को हुई है तो उसे भी 1%। तो गाइज ये थी आज की बैंकिंग एसोसिएट की डिटेल नोटिफिकेशन। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोबेशनरी ऑफिसर की डिटेल नोटिफिकेशन लेकर आऊँगा, बिकॉज दोनों में डिफरेंसेस हैं, तो दोनों को एक ही वीडियो में समझाना पॉसिबल नहीं है। अगर समझाया भी जाता है तो थोड़ा बच्चे को समझ नहीं आती है। तो आई थिंक गाइज आपको ये डिटेल नोटिफिकेशन बैंकिंग एसोसिएट की समझ आ चुकी होगी। अब मैं आपको एक लास्ट पॉइंट रिवीजन दे रहा हूँ, जिन्होंने 2018 में फॉर्म फिल किया है, they don't need to apply again, they don't need to give anything, any money again. दूसरा, उस समय अगर कोई एलिजिबल था वो आज भी एलिजिबल है, प्रोवाइडेड उसने उस समय फॉर्म फिल किया हो।
तीसरा, अगर आपका रिजल्ट आ जाएगा twenty fourth of this month से पहले, then only you can apply for this post. Fourth one, मान लीजिए आप वो फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है ग्रेजुएशन के, फिर भी मैं बोलूँगा फॉर्म ज़रूर फिल करिएगा, एग्जाम ज़रूर दीजिएगा, सो that आने वाली नोटिफिकेशन या जो वैकेंसीज होंगी उसके लिए आप अपने आप को रेडी कर सको। और इसके लिए जो भी हमने कोर्स शुरू करना है अपने यूट्यूब चैनल पे या अपने ऐप पे या कहीं पर भी, उसके लिए एक दो दिन में आपको सारी नोटिफिकेशन हम देने जाएंगे यूट्यूब के ज़रिए। मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत नई नई चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। और आपका ये एग्ज़ाम को हिट करना ये अब आप हमारे पे छोड़ सकते हैं। और मैं बता रहा हूँ, लास्ट बार ऐसा था कि near around one lakh plus students ने अप्लाई किया था इस पोस्ट के लिए, और मुझे ऐसा लग रहा है कि near around near around two lakh students apply करेंगे जे एंड के, यू टी के। और बट फिर भी जो सही तरीके से तैयारी करते हैं वो आप सब भी जानते हैं बहुत कम है। Near around seven to eight thousand students ऐसे होंगे जो सही से तैयारी कर रहे होंगे। मैं सभी को बोलूँगा तैयारी ज़रूर करिएगा, फॉर्म फिल करा है, एग्जाम में आपने पैसे पे किए हुए हैं तो क्यों नहीं तैयारी करनी है, आपका फ्यूचर की बात है। गाइस इतना रखते हैं आज के लिए, नेक्स्ट वीडियो पे आके आपको प्रोबेशनरी ऑफिसर की जो नोटिफिकेशन है उसे एक्सप्लेन करेंगे। Thank you.